दोस्तों, स्वागत आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आपके काफ़ी दिनों से कमेंट आ रहे थे कि सर Delhi police driver की वैकेंसीज के बारे में भी थोड़ा सा हमें इन्फॉर्मेशन दें। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कशन करने वाले हैं इन सभी पॉइंट्स पर, कब से आपके एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पर स्टार्ट हो जाएंगे, टोटल वैकेंसीज आपकी कितनी रहेंगी और एप्लीकेशन फॉर्म को अप्लाई करते वक्त आपको हैवी मोटर व्हीकल लाइसेंस चाहिएगा या light motor vehicle, age criterias क्या रहेगा यहाँ पर हर एक कैटेगरी के लिए, एजुकेशन क्वालिफिकेशन यहाँ पर एसएससी के द्वारा क्या मांगी जाएगी ड्राइवर की वैकेंसीज के लिए, मोड ऑफ रिक्रूटमेंट क्या रहेगा, फिजिकल स्टैंडर्ड और मेजरमेंट यहाँ पर क्या रहेंगे, Syllabus, एग्जाम पैटर्न प्लस में प्रीवियस ईयर 2012 के अंदर क्या कट ऑफ गई थी कांस्टेबल ड्राइवर की। और साथ ही में एक डाउट और आता है कि सर इन जो वैकेंसीज़ हैं, ये जो ड्राइवर की वैकेंसीज आपकी जुलाई के अंदर आने वाली हैं, इनके अंदर फीमेल कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकती हैं, नहीं कर सकती हैं। ठीक है, तो इस पर भी हम डिस्कशन यहाँ पर करने वाले हैं। उससे पहले मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा। आप सभी को पता है Delhi police कांस्टेबल ड्राइवर के एग्जाम के अंदर ट्रैफिक सिग्नल से भी क्वेश्चन आने वाले हैं, तो ये जो क्वेश्चन है आपका ट्रैफिक सिग्नल के ऊपर क्वेश्चन है। यह चिन्ह किसका संकेत है? आपके सामने जो चिन्ह दिया गया है यह किसका संकेत है? फर्स्ट ऑप्शन है पानी या तेल रिसाव के कारण, किसी भी रिसाव के कारण आगे की फिसलन भरी सड़क। सेकंड ऑप्शन है आगे एक प्रतिबंधित क्षेत्र है। थर्ड ऑप्शन है पार्श्व सड़क का प्रयोग करने वाले सीधे जाने वाले वाहनों को रास्ता दें। फोर्थ ऑप्शन है ट्रैफिक को दिशा देने के लिए दाईं ओर ड्राइवरों को रास्ता देने के लिए इस चिन्ह का प्रयोग किया गया है। तो आपको इसका आंसर हमें कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट करके बताना है। देखते हैं आपकी ट्रैफिक सिग्नल्स की कितनी अच्छी प्रिपरेशन है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं यहाँ पर ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म आपके कब से स्टार्ट होंगे। तो ये जो आपका एप्लीकेशन फॉर्म है और एडवर्टाइजमेंट जो आपका है ये 27/6/2022 को आ जाएगा। इसी दिन ये जो एप्लीकेशन फॉर्म है ये ऑनलाइन स्टार्ट हो जाएंगे आपकी, और लास्ट डेट जो आपकी रहेगी वो 26/7/2022 रहेगी। एग्जाम डेट जो यहाँ पर टेंटेटिव मंथ दिया गया है एसएससी के द्वारा वो है अक्टूबर 2022। अक्टूबर 2022 के अंदर कांस्टेबल ड्राइवर का यहाँ पर एग्जाम ले लिया जाएगा। टोटल वैकेंसीज जो आपकी यहाँ पर आने वाली हैं 1411 आएंगी। कैटेगरी वाइज की बात करें तो जनरल की यहाँ पर 604, एससी की दो सौ बासठ, ईडब्ल्यूएस की ई एक सौ बयालीस, एसटी की 50, ओबीसी की तीन सौ तिरपन। ठीक है, 604 वैकेंसी आपकी जनरल की, एससी की दो सौ बासठ, ईडब्ल्यूएस की एक सौ बयालीस, एसटी की 50, ओबीसी की तीन सौ तिरपन। टोटल यहाँ पर 1411 वैकेंसीज आपकी कांस्टेबल ड्राइवर की आने वाली हैं। अब एक क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है कि ये जो वैकेंसीज हैं इनको फीमेल्स कैंडिडेट यहाँ पर फिलअप कर सकती हैं या नहीं कर सकती हैं। तो यहाँ पर आरटीआई के अंदर दिल्ली पुलिस ने एक जवाब दिया था कि ये जो वैकेंसीज आपके आने वाली हैं ये मेल कैंडिडेट्स की हैं, ना कि फीमेल कैंडिडेट्स की। इनको ओनली मेल कैंडिडेट्स यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे, फीमेल कैंडिडेट्स इन एप्लीकेशन फॉर्म को अप्लाई नहीं कर सकती हैं।
नेक्स्ट अब हम बात कर लेते हैं एज क्राइटेरिया की, ठीक है। तो सभी कैटेगरीज के लिए एससी और ओबीसी को छोड़कर, एससी, एसटी और ओबीसी को छोड़कर यहाँ पर जो रहने वाला आपका एज क्राइटेरिया वो है 21 से 30 साल। और ये जो आपकी एज है ये कैलकुलेट होनी चाहिए एक एक दो हज़ार बाईस से। आपकी जो आयु है उसकी गणना यहाँ पर की जाएगी 1 जनवरी 2022 से। 5 साल का रिलैक्सेशन यहाँ पर, यहाँ पर एस सी एस टी को दिया जाएगा और 3 साल का जो रिलैक्सेशन है वो यहाँ पर ओबीसी को दिया जाएगा। और जो दिल्ली के जाट हैं वो भी यहाँ पर ओबीसी के अंदर ही काउंट होंगे अगर आपके पास ओबीसी की यहाँ पर सर्टिफिकेट है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो आपके पास heavy motor vehicle driving licence होना चाहिए, प्लस में व्हीकल्स की नॉलेज होनी चाहिए और मेंटेनेंस उनको करना आना चाहिए आपको, और ट्वेल्थ पास आपके पास होनी चाहिए। तो ये सारी क्वालिफिकेशन आपके लिए, आपके, आपके अंदर होनी चाहिए अगर आप Delhi police driver का फॉर्म फिलअप करना चाहते हो। और ये जो आपका हैवी मोटर व्हीकल लाइसेंस है, जब आप एप्लीकेशन फॉर्म अप्लाई करोगे उस टाइम पर आपके पास होना चाहिए। कभी आप ये बोलो कि सर ये बाद में चाहिएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। जब आप एप्लीकेशन फॉर्म को अप्लाई करोगे तो उसी टाइम के ऊपर आपके पास हैवी मोटर व्हीकल लाइसेंस होना चाहिए। लाइट मोटर व्हीकल लाइसेंस यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं चलेगा, ठीक है। तो आशा करता हूँ हैवी मोटर व्हीकल का जो आपका डाउट था वो क्लियर हो गया होगा। मोड ऑफ रिक्रूटमेंट की बात करें, ठीक है, तो इसके अंदर सबसे पहले आपका रिटन एग्जाम कंडक्ट होगा जो कि सीबीटी होगा, कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन। टोटल ये 100 मार्क्स का यहाँ पर होने वाला है। ये जब आप क्वालिफाई कर लोगे फिर आपको फिजिकल एंड्योरेंस टेस्ट और मेजरमेंट टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। ये आपका क्वालिफाइंग नेचर रहेगा। फिर आता है आपका ड्राइविंग टेस्ट। ड्राइविंग टेस्ट आपका टोटल 150 मार्क्स का होगा, लेकिन ये क्वालिफाइंग नेचर का होगा, ठीक है। इसके जो मार्क्स हैं वो आपके फाइनल मेरिट लिस्ट के अंदर ऐड नहीं किए जाएंगे। उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और ये होने के बाद फिर आपका मेडिकल एग्जामिनेशन होता है फाइनली, ठीक है। तो टोटल आपकी 5 स्टेजेस होने वाली हैं Delhi police कांस्टेबल driver के अंदर। फिजिकल एंड्योरेंस टेस्ट और मेजरमेंट टेस्ट की यहाँ पर बात कर लेते हैं। तो 30 साल तक यहाँ पर 1600 मीटर 7 मिनट के अंदर आपको क्वालिफाई करनी है। लॉन्ग जंप और हाई जंप के अंदर तीन तीन चांस आपको दिए जाएंगे। अगर आप 3 चांस के अंदर इनको क्वालिफाई नहीं करोगे तो आपको वहाँ पर डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। 30 साल तक यहाँ पर 12.5 फीट और हाई जंप यहाँ पर 3.5 फीट। 30 से 40 साल यहाँ पर 8 मिनट के अंदर 1600 मीटर क्वालिफाई करनी है। लॉन्ग जंप रहेगी 11.5 और 3.25 फीट यहाँ पर रहेगी हाई जंप। 40 साल से ऊपर 9 मिनट के अंदर 1600 मीटर, 10.5 फीट लॉन्ग जंप और 3 फीट आपकी हाई जंप यहाँ पर रहेगी। तो ये था आपका फिजिकल एंड्योरेंस टेस्ट। अब मेजरमेंट की बात कर लेते हैं। मेजरमेंट की यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर जो हाइट होनी चाहिए आपकी 170 सेंटीमीटर। एससी, एसटी और ओबीसी और ईडब्ल्यूएस सभी की यहाँ पर जो हाइट है वो 170 सेंटीमीटर होनी चाहिए। लेकिन 5 सेंटीमीटर का रिलैक्सेशन दिया जाएगा। जो हिल एरिया के कैंडिडेट्स हैं एसटी वालों को भी यहाँ पर 5 सेंटीमीटर का रिलैक्सेशन दिया जाएगा। एसटी को छोड़ के सभी जो कैटेगरीज हैं उनके लिए 170 सेंटीमीटर यहाँ पर हाइट होनी चाहिए।
Son of either serving और रिटायर, जो भी यहाँ पर कैंडिडेट्स हैं जिनके माता पिता या तो फिलहाल वर्किंग कर रहे हैं दिल्ली पुलिस के अंदर या वो रिटायर हो गए हैं, तो उनको भी यहाँ पर पाँच साल का रिलैक्सेशन दिया जाएगा। दिल्ली पुलिस पर्सनल या एमटीएस स्टाफ जो दिल्ली पुलिस का है या कंपैशनेट ग्राउंड वाले कैंडिडेट्स को यहाँ पर पाँच साल का रिलैक्सेशन मिलेगा, यानी कि उनकी जो हाइट यहाँ पर होनी चाहिए वो वन सिक्सटी फाइव सेंटीमीटर होनी चाहिए। चेस्ट की बात करें तो ये एट्टी वन टू एट्टी फाइव, यहाँ पर जो मैक्सिमम एक्सपेंशन होना चाहिए आपका, यानी कि फुलाव जो आपका छाती के अंदर होना चाहिए वो है चार सेंटीमीटर कम से कम, ठीक है। पाँच सेंटीमीटर का उन सभी कैंडिडेट्स को जो हिल एरियाज के हैं, एसटी कैंडिडेट्स हैं, ठीक है, son of either serving retired, जिनके माता पिता या तो फिलहाल वर्किंग कर रहे हैं या या रिटायर हो चुके हैं, उन सभी को यहाँ पर, या दिल्ली पुलिस पर्सनल या MTS staff of Delhi police, इन सभी को यहाँ पर पाँच सेंटीमीटर का रिलैक्सेशन दिया जाएगा, ठीक है। तो ये था आपका हाइट और चेस्ट के बारे में, यानी कि physical measurement test. Exam pattern की बात यहाँ पर कर लेते हैं। सबसे पहले आपका जनरल अवेयरनेस 20 क्वेश्चन 20 मार्क्स के आएंगे, हर एक क्वेश्चन आपका एक मार्क्स का यहाँ पर रहने वाला है। जनरल इंटेलिजेंस यानी कि रीजनिंग 20 क्वेश्चन आएंगे 20 मार्क्स के। न्यूमेरिकल एबिलिटी, इसके अंदर आपका अर्थमेटिक मैथ आएगा, एडवांस मैथ बिल्कुल भी नहीं आएगा। और इसके अंदर जो मेन मोस्ट इंपॉर्टेंट है सब्जेक्ट रिलेटेड नॉलेज, ये आपकी 50 मार्क्स की आने वाली है। जिसका ये सेक्शन अच्छा होगा वो ही यहाँ पर यहाँ सिलेक्शन लेकर जाएगा दिल्ली पुलिस कांस्टेबल ड्राइवर के अंदर। क्या क्या आएगा? रोड सेंस, व्हीकल मेंटेनेंस के ऊपर क्वेश्चन आएंगे, ट्रैफिक रूल्स, सिग्नल्स आपको पता होना चाहिए, व्हीकल्स के बारे में पता होना चाहिए, environmental pollution, petrol and diesel vehicle का आपको नॉलेज होना चाहिए, उस पर क्वेश्चन पूछे जाएंगे, सीएनजी ऑपरेटेड व्हीकल और नॉइज पोल्यूशन, ठीक है। तो इन सभी टॉपिक से आपसे 50 क्वेश्चन यहाँ पर पूछे जाएंगे और जल्द ही आपके लिए हम MOCK TEST लेकर आने वाले हैं जो कि फुल्ली पैटर्न बेस्ड रहेंगे Delhi police constable driver के लिए। अगर आप एग्जाम के अंदर उन प्रैक्टिस सेट को लगाकर जाओगे तो आपको definitely Delhi police constable driver के अंदर हेल्प मिलने वाली है। हमारी एप्लीकेशन का लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, Ranker's IQ, Ranker's IQ के नाम से आपको एप्लीकेशन यहाँ पर मिल जाएगी। टोटल यहाँ पर 100 क्वेश्चन आएंगे 100 मार्क्स के। फिर होगा इसके बाद ट्रेड टेस्ट, जिसके अंदर आपकी ड्राइविंग स्किल्स चेक की जाएंगी, जो कि होगा आपका 150 नंबर का, ठीक है। ये आपका क्वालिफाइंग नेचर का रहेगा। सबसे पहले आपसे लाइट मोटर व्हीकल की आपकी ड्राइविंग चेक की जाएगी, जिसके अंदर, अ, फॉरवर्ड ड्राइविंग करना, उसके आपको 20 मार्क्स दिए जाएंगे। बैकवर्ड ड्राइविंग करना, इसके आपको 20 मार्क्स दिए जाएंगे। और एलएमवी को पार्क करना, इसका आपको 10 मार्क्स दिए जाएंगे। टोटल ये जो आपका टेस्ट रहेगा ड्राइविंग, अ, एलएमवी का, ठीक है, ये टोटल आपका 50 मार्क्स का रहेगा और इसके अंदर आपको क्वालिफाई करने के लिए मैक्सिमम 25 मार्क्स यहाँ पर लेकर आने पड़ेंगे, ठीक है। अगर आप 25 मार्क्स इसके अंदर लेकर आओगे तो ही आप इस टेस्ट को क्वालिफाई यहाँ पर कर पाओगे।
नेक्स्ट आता है फिर आपकी हैवी मोटर व्हीकल की ड्राइविंग चेक की जाएगी, फॉरवर्ड ड्राइविंग, बैकवर्ड ड्राइविंग और पार्किंग। ये भी आपका टोटल 50 मार्क्स का रहेगा और इसको भी क्वालिफाई करने के लिए 25 मार्क्स यहाँ पर लेने पड़ेंगे। जिसका ट्रेड टेस्ट होता है वही यहाँ पर मेन रोल प्ले करेगा। जिसका ये ट्रेड टेस्ट अच्छा होगा वही Delhi police, Delhi police constable driver के अंदर फाइनल सिलेक्शन लेकर जाएगा। ठीक है, तो अगर आपने प्रिपरेशन नहीं कर रखी है तो आप आज ही से इस ट्रेड टेस्ट की प्रिपरेशन करना स्टार्ट कर दीजिए। फिर आएगा आपका नेक्स्ट जो टेस्ट होगा टोटल 25 मार्क्स का होगा। इसको क्वालिफाइंग करने के लिए साढ़े बारह मार्क्स आपको लेने होंगे। इसके अंदर ट्रैफिक साइंस की आपको नॉलेज होनी चाहिए, रोड्स की आपको नॉलेज होनी चाहिए, ड्राइविंग रूल्स के बारे में पता होना चाहिए आपको, ओवरटेक कैसे करता है उसका क्या प्रोसेस होता है वो सारा आपको पता होना चाहिए, रोड मैप का आपको पता होना चाहिए। ठीक है, शॉर्टेस्ट रूट का आपको पता होना चाहिए। जैसे आपको पता है पुलिस को काफ़ी शॉर्ट रूट की यहाँ पर रिक्वायरमेंट होती है, तो आपको शॉर्टेस्ट से शॉर्टेस्ट रूट की यहाँ पर नॉलेज होनी चाहिए। ठीक है, तो ये जो आपका टेस्ट है 25 मार्क्स का होगा, क्वालिफाइंग इसके अंदर रहेंगे साढ़े बारह नंबर। नेक्स्ट आपका रहेगा 25 मार्क्स। ठीक है, टोटल मार्क्स रहेंगे 25, इसको भी क्वालिफाई करने के लिए साढ़े बारह नंबर आपको चाहिए यहाँ पर। इसके अंदर आपको मेंटेनेंस आनी चाहिए व्हीकल की। ठीक है, क्योंकि दिल्ली पुलिस के जो पर्सनल होते हैं ड्राइवर्स, उनको मेंटेनेंस भी करनी आनी चाहिए, क्योंकि इमरजेंसी के अंदर उनको मेंटेनिंग भी करनी रहती है व्हीकल्स की। ठीक है, तो इसकी भी आपको नॉलेज होनी चाहिए। ये आपका जो टेस्ट है 25 मार्क्स, साढ़े बारह मार्क्स आपको इसको क्वालिफाई करने के लिए लेने यहाँ पर पड़ेंगे। अब बात कर लेते हैं डिटेल Syllabus की, जो दिल्ली पुलिस के स्टैंडिंग ऑर्डर के अंदर मेंशन है, और ये ही जो Syllabus है आपका एसएससी के द्वारा जारी किया जाएगा, सेम एज इट इज़. ठीक है, जनरल इंटेलिजेंस आपको वर्बल प्लस नॉन वर्बल दोनों करनी है। ज़्यादा से ज़्यादा आपको एसएससी के प्रीवियस ईयर एग्जाम्स की यहाँ पर प्रैक्टिस करनी है। तो डिटेल के अंदर मैं यहाँ पर नहीं बताऊंगा, ठीक है, आप इसका स्क्रीनशॉट लेकर देख सकते हैं। और साथ ही में आप ये जो पीडीएफ है आपको हम हमारे टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड करवा देंगे, उसका लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर। ठीक है, तो ये सारे टॉपिक्स वर्बल और नॉन वर्बल के हैं, ये जो आपके एग्जाम के अंदर आने वाले हैं रीजनिंग के अंदर। फिर आता है आपका जनरल अवेयरनेस, वही आपकी जो आती है वही आएगी, जैसे हिस्ट्री, कल्चर हो गया, ज्योग्राफी हो गया, इकोनॉमी हो गया, पॉलिटी हो गया, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन हो गया, साइंटिफिक रिसर्च और करंट इवेंट्स, करंट अफेयर्स यहाँ पर आएंगे। ठीक है, ये हो गया आपका जनरल अवेयरनेस का। न्यूमेरिकल एबिलिटी की बात करें तो सारे टॉपिक्स आएंगे, अर्थमेटिक आएगा, एडवांस यहाँ पर नहीं आएगा। ठीक है, जैसे हो गया आपका number system, computation of whole numbers, decimal and fraction, relationship between numbers, fundamental arithmetic operation, percentage, ratio and proportion, averages, interest, profit and loss, discount, mensuration, time and distance, ratio, time and work. ये सारे टॉपिक्स आपके किसके हैं, अर्थमेटिक के। एडवांस आपको बिल्कुल भी यहाँ पर नहीं छेड़ना है।
फिर आता आपका सब्जेक्ट रिलेटेड, ठीक है, इस सेक्शन की आपको अच्छे से प्रिपरेशन करनी है। अगर आपका ये सेक्शन अच्छा होगा तो ही आप Delhi police constable driver के अंदर मैक्सिमम स्कोर यहाँ पर गेन कर पाओगे। ये सारे टॉपिक्स हैं, जैसे आपके क्वेश्चन आएंगे related to road sense, vehicle maintenance related, traffic rule से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, सिग्नल से, सिग्नेजेस से, व्हीकल से, एनवायरमेंटल पॉल्यूशन के बारे में आपको पता होना चाहिए, पेट्रोल डीजल व्हीकल का पता होना चाहिए, CNG operated vehicles, noise pollution. तो इन सारे टॉपिक से आपको यहाँ पर नॉलेज होनी चाहिए, यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और ये जो आपका एग्जाम है TCS कंडक्ट करवाने वाला है, तो ये जो आपका सब्जेक्ट रिलेटेड नॉलेज है इससे काफ़ी अच्छे लेवल के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अब दोस्तों लास्ट में बात कर लेते हैं प्रीवियस ईयर cut off 2012 की क्या गई थी। जनरल कैटेगरी की बात करें तो 48 गई थी, ओबीसी कैटेगरी की 74, एसटी की 71, एससी की यहाँ पर 45, ठीक है। तो ये जो cut off थी आपकी 2012 के अंदर गई थी। एससी की काफ़ी यहाँ पर कम cut off देखने को मिली थी, ठीक है। वैकेंसीज ज़्यादा हैं, अब की बार भी जो एससी कैटेगरी की वैकेंसीज हैं वो काफ़ी ज़्यादा हैं, तो आपको cut off यहाँ पर कम देखने को मिलने वाली है, ठीक है। और दोस्तों साथ ही में आपके लिए हम Delhi police HCM AWO TPO के MOCK TEST ऑलरेडी देकर आ चुके हैं और आने वाले टाइम के अंदर आपको दिल्ली पुलिस कांस्टेबल के एक अच्छे कांस्टेबल ड्राइवर के एक अच्छे लेवल के और पैटर्न बेस्ड MOCK TEST देखने को मिलेंगे। तो आशा करते हैं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।